केंद्रीय पशुपालन मंत्री पुरुषोत्तम सिंह रूपाला ने कहा है कि पशुपालन और डेयरी उद्योग में आधुनिक उपकरण और रिसर्च किए जाने चाहिए। हैदराबाद में आयोजित पशुपालन और डेयरी स्टार्टअप कॉन्क्लेव में शामिल हुए पुरुषोत्तम रूपाला ने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी इस सेक्टर पर विशेष ध्यान दे रहे हैं।
केंद्र स्टार्टअप के महत्व को पहचानता है और इस क्षेत्र को बढ़ावा देता है। उन्होंने कहा कि अगर इन नए बदलावों को गांव तक पहुंचाना है तो केंद्र और राज्य सरकारों को मिलकर काम करना जरूरी है। इन क्षेत्रों में काम करने से कई फायदे मिलते हैं। गधी के दूध की मांग इस बात का सबूत है। इस मौके पर मंत्री तलसानी ने कहा, रंगारेड्डी जिले के रावीडाला में अगस्त तक Vijaya Telangana mega dairy plant शुरू कर दिया जाएगा और इस कार्यक्रम में करीब 100 स्टार्टअप ने हिस्सा लिया है।
हैदराबाद में एक बार फिर आईटी की छापेमारी से हड़कंप मच गया। कोकापेट में गुगी मुख्यालय के साथ साथ शहर के विभिन्न हिस्सों में तलाशी चल रही है और गुगी रियल एस्टेट कंपनी मालिक यासिन फातिमा अकबर शेख के घर और दस जगहों की तलाशी ली जा रही है।
ऐसा लगता है अधिकारियों ने गुगी रियल एस्टेट कंपनी के साथ राज्य में कई रियल एस्टेट कंपनियों पर छापा मारा है। आईटी अधिकारी शहर में Gugi foundation, Gugi global project limited, Venga chit fund private limited, Gugi properties और pharma hills, wonder city, royal city और रियल एस्टेट कंपनियों में तलाशियां ले रही है। शहर में 20 जगहों पर रियल एस्टेट कंपनियों और निदेशकों के आवासों पर एक साथ छापेमारी की गई। कोकापेट में गूगल मुख्यालय के 5 टीमें तलाश ले रही है और इस महीने की शुरुआत में वसुधा फार्मा कंपनियों में आईटी द्वारा सर्च ऑपरेशन चलाया गया।
टीपीसीसी रेवंत रेड्डी ने शिकायत की कि इन 9 सालों में बीजेपी और बीआरएस अविभाज्य जुड़वा बच्चों की तरह काम कर रहे हैं, लेकिन अब वे यह दिखाने आए की कोशिश कर रहे हैं कि वे अलग हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि पहले केसीआर मोदी के सभी फैसलों में सहयोग करते थे, लेकिन आज वे जनता के विरोध के डर से यह दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि वे अलग हैं।
उड़ीसा में कोयले की खदान अदानी बेच दी जाए तो कांग्रेसी सांसद इसके खिलाफ लड़े और इसलिए नैनी कोयला खदान की बिक्री बंद हो गई है। केसीआर और मोदी की नीति कॉर्पोरेट फ्रेंडली है। सुझाव दिया जाता है कि केसीआर को सोचना चाहिए श्रीधर को सीएमडी बनाए रखने के पीछे क्या फायदा है। उन्होंने कहा, सीएमडी श्रीधर मुनाफे में चल रही सिंगरेनी को दिवालिया करने की कोशिश कर रहे हैं।
कांग्रेस में एक और गुट पीसीसी अध्यक्ष रेवंत रेड्डी के समानांतर पदयात्रा निकालने की तैयारी कर रहा है और एआईसीसी गतिविधियों समिति के अध्यक्ष एलीटी महेश्वर रेड्डी ने घोषणा की कि यह कांग्रेस तेलंगाना पूर्व यात्रा के नाम से जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि आदिलाबाद से हैदराबाद की यह 20 दिवसीय यात्रा 3 मार्च से शुरू होगी।
एआईसीसी ने सभी राज्यों की पीसीसी को भारत जोड़ो यात्रा को जारी रखते हुए हाथ से हाथ जोड़ो अभियान के नाम से पदयात्राएं आयोजित करने का निर्देश दिया है। पीसीसी अध्यक्ष रेवंत रेड्डी इस महीने की 6 तारीख से वरंगल और खम्मम के संयुक्त जिलों में यात्रा एक्सचेंज के नाम से आगे बढ़ रहे हैं।
वे तेरह विधानसभा क्षेत्रों में पदयात्रा पूरी कर चुके हैं और पार्टी सूत्रों का मानना है कि रेवंत रेड्डी की पदयात्रा के दौरान बड़ी संख्या में लोगों के जुटने से पार्टी का उत्साह बढ़ा है। वे सभाओं में सरकार की नाकामियों की ओर इशारा कर लोगों को आकर्षित करने की कोशिश कर रहे हैं और बता रहे हैं कि अगर कांग्रेस सत्ता में आई तो वे क्या करेंगे। जबकि रेवंत पदयात्रा चल रही है। एआईसीसी कार्यक्रम कार्यान्वयन और समिति के अध्यक्ष एलटी महेश्वर रेड्डी पदयात्रा की तैयारी कर रहे हैं। आदिलाबाद से हैदराबाद तक कांग्रेस तेलंगाना पोरू यात्रा नाम से एक समानांतर यात्रा आयोजित करने के कार्यक्रम की घोषणा की गई है। पता चला है कि तीन मार्च से शुरू होने वाली यह यात्रा बासर से हैदराबाद तक 20 दिनों तक चलेगी। माहेश्वर रेड्डी ने स्पष्ट किया, भले ही रेवंत रेड्डी यात्रा का आयोजन करते हैं, भले ही वे इसे तेलंगाना पोरू यात्रा के नाम पर करते हैं, वे हाथ से हाथ जोड़ो अभियान का ही हिस्सा है।
गोशा महल विधायक राजा सिंह को पुलिस ने नया बुलेट प्रूफ वाहन आवंटित किया है। उनके आवास पर फॉर्च्यूनर बुलेट प्रूफ वाहन भेजा गया और यह वाहन विधायक के घर तब भेजा गया जब वह किसी निजी काम से बाहर गए हैं।
राजा सिंह ने कई बार विरोध किया और मांग की है कि उनका वाहन ट्रबल दे रहा है, उसे बदल दिया जाए। इस महीने की शुरुआत में राजा सिंह ने सीएम केसीआर के आधिकारिक आवास प्रगति भवन के बाहर धरना दिया था। यात्रा के दौरान जब एक टायर फट गया तो राजा सिंह ने अपनी कार वहीं छोड़ दी। अगले दिन वह मोटरसाइकिल से विधायक के पास गए। राजा सिंह को हाल ही में पाकिस्तान से धमकी भरे फोन आ रहे हैं, जो सुरक्षा के लिए चुनौती बन गए हैं। इस पृष्ठभूमि में सरकार द्वारा एक नया बुलेट प्रूफ वाहन आवंटित किया गया है।
महबूबनगर, रंगारेड्डी, हैदराबाद जिलों के टीचर्स एमएलसी चुनाव में किस उम्मीदवार खड़े हुए थे और रिटर्निंग ऑफिसर प्रियंका ने कहा, सोमवार को नामांकन वापस लेने की आखिरी तारीख थी।
एमएलसी चुनाव के लिए मतदान जहां तेरह मार्च को होगा, वहीं वोटों की गिनती 16 मार्च को होगी। इस चुनाव में कांग्रेस ने गाल रेड्डी हर्षवर्धन रेड्डी को तो बीजेपी ने एवीएन रेड्डी को समर्थन दिया है। हैदराबाद जिले के स्थानीय निकायों में एमएलसी का चुनाव सर्वसम्मति से हुआ है। चूंकि इस पद के लिए केवल नामांकन दाखिल किया गया, चुनाव आयोग ने घोषणा की कि उस पार्टी के उम्मीदवार मिर्जा रहमत बेग चुने गए हैं। बीआरएस ने मिर्जा रहमत बेग को समर्थन देने का एक ऐलान किया है।
केंद्र ने छावनी चुनाव के लिए वार्डों के आरक्षण को अंतिम रूप दे दिया है। देश भर में जिन सत्तावन छावनियों में चुनाव होने जा रहे हैं, महिलाओं और अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित वार्डों की घोषणा करते हुए राजपत्र जारी कर दिया गया है।
यह स्पष्ट किया गया है। पूर्व में जारी अधिसूचना की पाँच वर्ष की अवधि समाप्त होने के आलोक में विभिन्न छावनियों से प्राप्त प्रस्तावों के अनुरूप नवीनतम राजपत्र जारी किया गया है। इसने कहा, नवीनतम आदेश पाँच साल की अवधि के लिए लागू होंगे। वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर सिकंदराबाद छावनी में आठवीं वार्ड में अनुसूचित जाति की एक बड़ी आबादी है, इसलिए वर्ष 2008 में उस वार्ड को अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित किया गया था। वर्ष 2015 के साथ साथ ताजा चुनाव में भी उस आरक्षण को ज्यों का त्यों जारी रखा जा रहा है। बारी बारी से चल रहे महिला आरक्षण के संबंध में तीन वर्ष पूर्व ड्रॉ के माध्यम से आरक्षित वार्डों की पहचान की गई थी। वार्ड दो, पाँच व छह महिला के लिए आरक्षित है।
विधानसभा चुनाव के लिए नौ महीने शेष है। इस बात की भी राय है। वर्तमान जलवायु द्वारा प्री इलेक्शन पोल किए जाने की संभावना नहीं है, लेकिन राज्य के सभी प्रमुख राजनीतिक दलों ने पहले ही चुनाव के उद्देश्य से ऑपरेशन शुरू कर दिया है। क्षेत्र स्तर पर घर बैठकें और विभिन्न गतिविधियां हो रही है। वे मतदाताओं को अपनी पार्टियों की ओर आकर्षित करके और कोशिश कर रहे हैं।
तेलंगाना राज्य सत्तारूढ़ बीआरएस और मुख्य विपक्षी कांग्रेस नेताओं के साथ इस बार चुनाव युद्ध की तैयारी कर रही है। विधानसभा के बजट सत्रों के बाद सत्तारूढ़ पार्टी विधायक और नेता उद्घाटन और उद्घाटन समारोह के साथ निर्वाचन क्षेत्र को अधिक समय आवंटित कर रहे हैं, जबकि कांग्रेस पार्टी और स्ट्रीट कॉर्नर की बैठकें कांग्रेस और सड़क के कोने की बैठकों के नाम पर बढ़ रही है। सत्तारूढ़ बीआरएस एमएलए राज्य सरकार द्वारा मुख्य धारा के रूप में लागू किए गए विकास और कल्याण कार्यक्रमों का उपयोग करने की प्रक्रिया में व्यस्त है। मंत्री और विधायक, जो राज्य भर में निर्वाचन क्षेत्रों तक सीमित है, को मौके पर विकास कार्यक्रमों के लिए उद्घाटन किया जाता है। सम्मेलनों और सम्मेलनों में सरकार योजनाओं को बढ़ावा दिया जा रहा है। पार्टी के नेताओं को निर्देश दिया गया है कि वे सार्वजनिक कल्याणकारी योजनाएं जनता के लिए ली जाए। दूसरी ओर नेता पार्टी के मामले में समन्वय समिति की बैठकों को आयोजित करते हुए बूथ से जिला स्तर तक पार्टी कैडर को सक्रिय करने के कार्य में लगे हुए हैं। पिछले चुनाव के दौरान उन्होंने अपने वादों को किस हद तक पूरा किया, अभी तक लंबित चीजें क्या है, लोगों का मूड कैसा है, अगले चुनाव में अगले चुनाव में गारंटी तैयार की जा रही है। युवा लोगों को आकर्षित करने की रणनीति के साथ राज्य में कई निर्वाचन क्षेत्रों में क्रिकेट टूर्नामेंट आयोजित किए जा रहे हैं।
पार्टी के वर्चस्व ने आदेश दिया है, किसी भी विधायक को हैदराबाद नहीं आना है और निर्वाचन क्षेत्र में रहना है और लोगों के साथ शामिल होना है। बीआरएस राज्य के कार्यकारी अध्यक्ष और मंत्री केटीआर जिलों का दौरा कर रहा है। केटीआर अगले दो महीनों में राज्य के सभी जिलों का दौरा करने की योजना बना रहा है। बीआरएस अगले चुनाव को जीतकर एक हैट्रिक मारने पर जोर देता है। मुख्य विपक्षी कांग्रेस पार्टी भी चुनाव के लक्ष्य के साथ सार्वजनिक रूप से जाने के कार्य के बारे में उत्साहित है। राज्य के नेतृत्व ने पार्टी के शीर्ष नेता राहुल गांधी द्वारा भारत जोड़ो यात्रा की निरंतरता के रूप में एआईसीसी के निमंत्रण पर इस महीने के छठे से शुरू होने वाले हट सेथ जोड़ो यात्रा का लाभ उठाने की उम्मीद की है। टीपीसीसी के अध्यक्ष रेवंत रेड्डी पहले से ही यात्रा कर रहे हैं और इस अवसर पर बीआरएस और भाजपा के खिलाफ जो राज्य में राज्य में सत्ता में आने की आवश्यकता को समझाने की कोशिश कर रहा है। सत्ता में स्थानीय विधायकों और नेता इस प्रभाव को बनाने के लिए चार्जशीट जांच कर रहे हैं, जहां उन्होंने यात्रा का संचालन किया है। बीआरएस सफलताओं पर राज्य स्तर पर पहले ही पांच चार्जशीट जारी किया जा चुका है। अधिक चार्जशीट बनाने के लिए एआईसीसी कार्यक्रमों का निष्पादन एलईटी महेश्वर रेड्डी के नेतृत्व में है। दूसरी ओर टीपीसीसी की प्रमुख नेता भट्टी विक्रमार्का, उत्तम कुमार रेड्डी और कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी भी यात्रा के लिए योजना बना रहे हैं। केंद्र में बीजेपी सत्ता में एक राज्य में एक डबल इंजन के लिए लड़ रहा है। चुनाव प्रक्रिया में बीआरएस और कांग्रेस आगे बढ़ रहे हैं। पार्टी के राज्य अध्यक्ष बंडी संजय, जिन्होंने पहले से सार्वजनिक संग्राम यात्रा के नाम पर पांच किश्तों को पूरा कर लिया है, एक और किस्त की तैयारी कर रहे हैं। दूसरी ओर बीजेपी की कॉर्नर बैठकों का आयोजन कर रही है। राज्य सरकार की विफलताएं और भाजपा के आश्वासन के नाम पर इस घटना में जनता के सामने आने वाली प्रमुख समस्याएं। केंद्र सरकार जनता के लिए योजनाओं और लाभों को लागू कर रही है। भाजपा के नेता जो इस महीने 10 से 28 तक राज्य में 119 विधानसभा क्षेत्रों में ऊर्जा केंद्रों के स्तर पर 11,000 स्ट्रीट कॉर्नर की बैठक को लक्षित कर रहे हैं। पहले ही 8,000 बैठकें पूरी कर चुके हैं, बाकी बैठकें भी पूरी हो गई है।
और अगले महीने एक और कार्यक्रम पर ध्यान केंद्रित किया गया। बूथ 12 से 20 मार्च तक कार्यक्रम को बूथ अभियान के नाम से आयोजित करने के लिए गति प्राप्त कर रहा है। अमित शाह जैसे केंद्रीय मंत्रियों के साथ सुनील बंसल और केंद्रीय मंत्रियों जैसे नेता जनता में रहने की रणनीति के साथ जनता में बने रहने की रणनीति को लागू कर रहे हैं। इन तीन पार्टियों के अलावा एमआईएम, वामपंथी और वाईएसआरटीपी भी जनता तक पहुंचने की कोशिश कर रही है।
उद्यमी चिकोटी प्रवीण ने कहा, व्यायाम स्वास्थ्य का स्रोत है। उन्होंने कहा, युवा स्वस्थ रहेंगे तभी देश समृद्ध होगा। मिस्टर इंडिया शिवा द्वारा आयोजित बॉडी बिल्डिंग प्रतियोगिता में मुख्य अतिथि के रूप में सोमाजीगुडा के पूर्व कॉर्पोरेटर महेश यादव ने भाग लिया और विजेताओं को पुरस्कार देकर सम्मानित किया है।
चिकोटी प्रवीण ने अपनी ओर से तीस हजार की आर्थिक सहायता प्रदान की है और महेश यादव ने कहा, इन प्रतियोगिताओं में प्रदेश भर से बॉडी बिल्डरों ने भाग लिया है। कोरोना जैसी महामारी से निपटने के लिए युवाओं को फिजिकल फिटनेस पर ध्यान देना चाहिए। स्वस्थ समाज के निर्माण की मंशा से इन प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाता है। उन्होंने कहा, अच्छी आदतों और आहार के साथ साथ व्यायाम भी जरूरी है।
कसिनो मामले में आरोपों का सामना कर रहे चिकोटी प्रवीण को आयकर विभाग के अधिकारियों ने नोटिस जारी किया है। चिकोटी प्रवीण ने नोटिस दिया, उन्होंने रेंज रोवर कार कैसे खरीदी। अधिकारियों का कहना है कि इस कार की कीमत तीन करोड़ रुपए होगी।
अधिकारियों का कहना है कि चिकोटी प्रवीण ने बेनामी नाम से रेंज रोवर कार खरीदी थी और पता चला कार भाटिया फर्नीचर के नाम से रजिस्टर्ड थी। आईटी विभाग ने चिकोटी प्रवीण को नोटिस जारी कर पूछा है, कार को जब्त क्यों नहीं किया जाए। फेमा के नियमों के उल्लंघन के आरोपों का सामना कर रहे चिकोटी प्रवीण के लिए यह कार मामला परेशानी का सबब बन जाएगा।
संध्या कन्वेंशन एमडी श्रीधर राव के खिलाफ गच्चीबावली पुलिस ने राउडी शीट ओपन किया है। हाल ही में गच्चीबावली में एक इवेंट स्टाफ पर हमला किया गया। गच्चीबावली पुलिस ने हाल ही में साइबराबाद के वरिष्ठ अधिकारियों के आदेश पर राउडी शीट का मामला दर्ज किया है।
श्रीधर राव के खिलाफ गच्चीबावली, रायदुर्गम, जुबली हिल्स, नारसिंगी, सनतनगर, मलकपेट और मियापुर समेत अन्य पुलिस स्टेशनों में तीस से ज्यादा मामले दर्ज हैं। पहले भी धोखाधड़ी, दुष्कर्म और मारपीट के मामले सामने आ चुके हैं। श्रीधर राव ने पिछले दिसंबर में संध्या कन्वेंशन में के एम के इवेंट स्टाफ पर हमला किया था और इस पृष्ठभूमि पर साइबराबाद पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों की अनुमति से उनके खिलाफ राउडी शीट का मामला दर्ज किया गया। श्रीधर राव को कुछ दिन पहले दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था।
बंजारा हिल्स में एक शख्स ने शराब के नशे में हंगामा मचाया। उसने ट्रैफिक पुलिस के साथ दुर्व्यवहार किया है, जो ड्रंक एंड ड्राइव टेस्ट कर रहे थे। उसने एसआई के साथ दुर्व्यवहार किया और कहा है कि उसकी हाईकोर्ट जज से पहचान।
बंजारा हिल्स में सोमवार की रात traffic police breath analysis test कर रही थी। वहीं ट्रैफिक पुलिस ने एक व्यक्ति द्वारा ब्रीथ एनालिसिस टेस्ट में 94 बीएचसी अंक मिलने के बाद मामला दर्ज किया है। इससे चिढ़ गया युवक ट्रैफिक एसआई को गालियां देते हुए बोला, उसकी हाईकोर्ट के जज से पहचान है। यह कहते हुए उसने एसआई के साथ दुर्व्यवहार किया है और इस घटना पर पुलिस ने मामला दर्ज कर युवक को गिरफ्तार कर लिया है। लेकिन पुलिस ने युवक की पहचान गौरव के रूप में की, जो यहाँ ओटीटी में काम करता है।
हैदराबाद में खुले घूमने वाले कुत्तों के हमले थम नहीं रहे हैं और जीएचएमसी का कहना है कि वे आवारा कुत्तों को नियंत्रित करने के लिए कदम उठा रही है, लेकिन नतीजा नहीं दिख रहा है। हाल ही में एक और वाकया सामने आया है।
नाचाराम इलाके में आवारा कुत्तों ने एक लड़के पर हमला कर दिया। मल्लापुर ग्रीन हिल्स कॉलोनी में एक लड़का खेल रहा था। इसी दौरान खुले घूमने वाले कुत्तों ने बालक पर हमला बोल दिया। लड़का डर के मारे भाग गया। कुत्ते वहां से चले गए। इस घटना में युवक के पैर में जख्म हुए हैं। ये सारा नज़ारा वहां लगे सीसीटीवी में रिकॉर्ड हो गया। स्थानीय लोग चाहते हैं जीएचएमसी के अधिकारी खुले घूमने वाले कुत्तों के खतरा से छुटकारा दिलाएं।
मेगा स्टार चिरंजीवी की फिल्म के सेट पर आग लग गई। कोकापेट में हुए इस हादसे में सेट जल गया। पहले यह मंदिर सेट चिरंजीवी अभिनीत फिल्म आचार्य के लिए बनाया गया था और इसे वहीं रखा गया था। वर्ष 2022 में बने सेट में बीती रात आग लग गई।
अचानक आग फैलते देख स्थानीय लोगों ने फायर ब्रिगेड को सूचना दी। दमकल कर्मियों ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया, लेकिन दमकल कर्मी आग लगने के कारणों का पता लगाने का प्रयास कर रहे हैं। मालूम हो वहां धर्मस्थली मंदिर का सेट लगाकर दूसरी फिल्म की शूटिंग के लिए रवाना किया गया था।